नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो आज भी मैं कुछ प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के बारे में यहाँ बात करूँगा। तो आज की प्रॉब्लम है पानी के ऊपर कि tullu pump motor जो होती है वो पानी कम देती है या समर्सिबल मोटर है वो पानी कम देती है, क्या कारण हो सकते हैं, तो उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब अब तक आपने नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें आपको आसानी से पहले नोटिफिकेशन द्वारा मिल जाए। दोस्तों, आज ठंड बहुत ज़्यादा है, आज ओले भी पड़े हैं यहाँ पे, तो मैं वीडियो के पीछे आपको लगा के दिखाऊंगा कुछ इमेजेस, तो वीडियो ख़त्म होने के बाद देख सकते हैं। तो सुबह सुबह थोड़े से यहाँ पे ठंड बढ़ गई है। तो बात कर रहे थे हम tullu pump और समर्सिबल मोटर के बारे में कि पानी कम क्यों देती है, आखिरकार क्या-क्या कारण हो सकते हैं और सेटअप बाय सेटअप आप उसको ठीक कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले tullu pump के बारे में आपको बता देता हूँ। टू पहले, सबसे पहला जो मेन कारण होता है tullu pump का पानी कम देने का या ना देने का, वो होती है मोटर की जो पाइप होती है उससे हवा जो होती है, जो खिंचाव करते वक्त जो एम्पेलर हवा बनाती है, मोटर हवा बनाती है, वो हवा कहीं ना कहीं से लीकेज होती रहती है। तो ये है सबसे पहला मेन प्रॉब्लम। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये देखें कि कहीं से कहीं लीकेज तो नहीं हो रही है, जहाँ से हवा जो मोटर बना रही हो कहीं ना कहीं निकल रही हो, तो इससे दिक्कत होगी। तो सबसे पहले है यही, इसको बोल सकते हो आप हवा बनना शुद्ध भाषा में। दूसरी जो प्रॉब्लम होती है tullu pump में वो होता है कि जो इनर वाल होता है, इनर वाल जो होता है वो उसका कार्य होता है कि वो पा, पानी को खींच के रखता है, हवा का एक प्रेशर बनता है जो कि खींच के रखता है, वापस उसको नहीं जाने देता पानी को। तो अगर वो खराब हो जाएगा, वो अटक जाएगा या वो लीकेज हो जाएगा तो प्रॉब्लम होगी। तो इनर वाल की प्रॉब्लम होगी। तो आप सबसे पहले इनर वाल को चेंज करें। ठीक है, अगर ये प्रॉब्लम भी, ये जो मैंने बताई है दोनों चीज़ भी ठीक हैं, तो हो सकता है कि आपकी मोटर का जो कनेक्शन है वो उल्टा हो, मोटर आपकी उल्टी चल रही हो। अगर मोटर आपका गलत टर्न, गलत राउंड लेगी, मोटर आपका गलत चलेगा, उल्टा चलेगा, तो प्रॉब्लम होगी कि पानी बहुत ही ज़्यादा कम देगी। ठीक है, चौथी प्रॉब्लम है सील का कट जाना। एक सील होती है एम्पेलर के नीचे, तो अगर वो लीकेज हो जाएगी, वो कट जाएगी तो प्रॉब्लम होगी, पानी निकलने लगेगा, जो प्रेशर बन रहा है वो प्रेशर की जो हवा है वो निकलने लगेंगी और पानी कम देगा मोटर। ठीक है। पांचवा है दोस्तों एम्पेलर का घिस जाना या एम्पेलर की पत्ती जो होती है उसका टूट जाना। एम्पेलर जो होता है पंप का, उसका घिस जाना, उसकी पत्तियों का या तो रगड़ रहा है कहीं से, और वो रगड़ता इसलिए कई बार बैरिंग जो होता है वो पिछला बैरिंग होता है मोटर का, वो घिस जाता है, जिससे सील भी कट जाती है और एम्पेलर भी घिस जाता है, या उसकी ब्लेड जो होती है एम्पेलर की वो टूट जाती है। ठीक है, तो उसके कारण ये प्रॉब्लम होती है कि पानी फिर मोटर कम देने लगती है। ठीक है, छठा जो प्रॉब्लम होता है बहुत ज़्यादा कॉमनली होता है और ध्यान भी बहुत कम जाता है कि कैपेसिटर का खराब हो जाना। कैपेसिटर की प्रॉब्लम होती है, कैपेसिटर वीक हो जाता है और मोटर जो है वो पूरे चक्कर नहीं लेती है, जिसके कारण पानी मोटर बहुत ज़्यादा कम देती है। तो ये मैंने बताया टुल्लू पंप्स के बारे में। अब चलते हैं, आप सेटअप बाय सेटअप इनको चेक करके अपने टुल्लू पंप को ठीक कर सकते हैं। ठीक है, इनमें से कोई कारण अगर है तो आपका टुल्लू पंप जो है वो कम पानी देगा। अब बात करते हैं समर्सिबल मोटर के पंप के बारे में, समर्सिबल मोटर के बारे में। तो सबसे पहला जो है वो होता है कि समर्सिबल मोटर के अंदर सबसे पहला कारण वो होता है कॉमनली कि मोटर के तार जो होते हैं उल्टे होते हैं, मोटर उल्टा चलता है। अगर मोटर उल्टा चलेगा तो पानी बहुत कम देगा। सबसे पहला आप ये चीज़ देख लीजिए कि मोटर कहीं उल्टा तो नहीं चल रहा है। अगर मोटर उल्टा चलेगा तो पानी कम देगा। जो दूसरा जो होता है, दूसरा कारण वो होता है कि एम्पेलर जो होता है, एम्पेलर से बना पंप जो होता है, पंप के अंदर जो एम्पेलर होते हैं उनमें कहीं ना कहीं कचरे, कचरा भर जाता है। ठीक है, मिट्टी या कचरा वो जमा हो जाता है और जमा होने के बाद एम्पेलर जो है वो आधा ही वर्क कर पाता है। वो घूमता तो है लेकिन पानी उसमें वो प्रेशर नहीं बना पाते फिर एम्पेलर, क्योंकि वो एम्पेलर भर जाते हैं कचरे से। तो कचरा जो होता है वो मेन इंपॉर्टेंट है, आपको पंप खोल के देखना पड़ेगा कचरा तो नहीं है उसमें। अगर कचरे की प्रॉब्लम है तो पानी मोटर बहुत ज़्यादा कम देगी समर्सिबल आपकी।
जो तीसरा है दोस्तों, वो कारण होता है बहुत आ, कम देखने को मिलता है, लेकिन होता है ये एल्यूमिनियम की जो मोटर होती है, जिसमें सॉरी एल्यूमिनियम रोटर वाली जो मोटर होती है, उसका एल्यूमिनियम रोटर काम करना कम कर देता है। काम करना यानी कि वो पूरे राउंड नहीं लेता, तो दिक्कत होती है कि मोटर की स्पीड पूरी नहीं मिलती और पंप कार्य कर जाते हैं, उसको बोलते हैं रोटर फेल। तो रोटर फेल की प्रॉब्लम जो होती है उसमें दिक्कत होती है। एल्यूमिनियम रोटर है, बहुत जल्दी खराब होने वाला रोटर है, तो अगर ये प्रॉब्लम है तो भी पानी कम देगी। चौथा है दोस्तों, मोटर अगर आपकी रेत में चल रही है या आपकी मोटर धसी हुई है जहाँ पे पानी बहुत कम है, दलदल टाइप में है या बजरी जैसी जगह में आपने आपने मोटर को लगा दिया है, तो उस कंडीशन में मोटर के जो एम्पेलर हैं वो ख़राब हो, हो सकते हैं या मोटर आपकी जाम चल सकती जिसके कारण पानी कम आएगा। रेत व बजरी वाली जगहों पर ये प्रॉब्लम होती है। अगला दोस्तों, एम्पेलर का घिस जाना। ठीक है, एम्पेलर अगर किसी कारण घिस जाता है, एम्पेलर ऐसे ही नहीं घिसता है, पहले तो बुश खराब होते हैं, उसके बाद एम्पेलर रगड़ लगती है और एम्पेलर घुसते घिसते जाते हैं, जिसके कारण फिर मोटर पानी कम देती है। तो एम्पेलर का घिस जाना, ये प्रॉब्लम आती है, एम्पेलर का घिसना। इसके बाद होता है दोस्तों पंप का फेल हो जाना। इसमें क्या होता है कि पंप प्रॉपर तरीके से कार्य नहीं करता, उसकी सेटिंग बिगड़ जाती है बुश कटने के कारण, और उस कंडीशन में मोटर पानी बहुत ज़्यादा कम देती है। इसको पंप का फेल होना वो भी बोलते हैं। तो ये सब कारण हो सकते हैं। ठीक है, तो आप सेटअप बाय सेटअप, मैंने छोटे से शुरुआत की है और बड़े कारण तक आपको बताया है कि पहले छोटे कारणों के से आप शुरुआत करें, उसको चेक करें सेटअप बाय सेटअप। तो इस तरह से इन प्रॉब्लम को पकड़ के आप अपने मोटर को ठीक कर सकते हो। तो ये कारण होते हैं समर्सिबल मोटर में और tullu pump में मोटर के अंदर कि पानी वो कम देने लगते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो बस, आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। कोई कमेंट हो, क्वेश्चन हो तो हमें लिखिए बेझिझक, और उस पर भी हम कुछ ना कुछ वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।
ये देखिए दोस्तों, आज सिर्फ लगभग चार मिनट ही ये आए हैं ओले, और सुबह का वक्त था लगभग नौ बजे। नौ बजे बारिश हुई है। वैसे तो पूरी रात ही बारिश हो रही थी, पर यहाँ पे तेज़ी से सुबह बारिश हुई, जिसके साथ ही ओले पड़े हैं। ये तो पिघल गए हैं, हमने बाद में दिखा रहे हैं, देख सकते हैं। तो आज इसके कारण बहुत सारी, बहुत ज़्यादा ठंड हो गई यहाँ पे। यहाँ पे देखिए सब कहीं बिखरे पड़े हैं बुरी तरह से।